तो आज हम लोग सीखेंगे boundaries of sine x and cos x की हेल्प से Trigonometry इक्वेशन सॉल्व करना, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम लोगों को एक क्वेश्चन दिया हुआ है, sine three x plus cos two x is equal to minus two. Sine plus cos is equal to minus two लिखा हुआ है, इसका मतलब दोनों को माइनस वन होना पड़ेगा। दोनों माइनस वन होंगे तब ही जाके माइनस टू हो सकता है, दोनों का एडिशन अदरवाइज नहीं हो सकता। देखो तुम एज्यूम कर लो, साइन को दो मिनट के लिए हम लोग जीरो मान लेते हैं, तो अगर एडिशन माइनस टू बनाना है तो कॉस को अकेले को क्या होना पड़ेगा, माइनस टू, जो हो नहीं सकता। अगर साइन को मैं वन मान लेता हूँ तो कॉस को उस केस में कितना होना चाहिए, माइनस थ्री होना चाहिए, तो भी वो पॉसिबल नहीं होगा। इसका मतलब यहाँ के बस एक ही केस है, ऐसा तभी पॉसिबल हो सकता है सिर्फ जब साइन थ्री एक्स भी कितना हो minus one and cos two x भी कितना हो माइनस वन हो। अगर ऐसा है तभी जाके इन दोनों का एडिशन माइनस टू हो सकता है, अदरवाइज नहीं हो सकता। तुम जो मर्जी वैल्यू रखना है रख सकते हो। और ऐसा हम लोगों को कैसे सोचना है, क्योंकि हम लोगों को पता है साइन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होती है, माइनस वन से वन। सिमिलरली कॉस की वैल्यू भी कहाँ से कहाँ तक होती है, माइनस वन से वन। तब जब दोनों जाके मिनिमम होंगे ना तभी जाके माइनस टू हम लोगों के पास इसका आंसर निकल के आएगा, अदरवाइज दोनों माइनस वन हो नहीं सकते हैं। ओके, तो चलो अब हम लोग इन इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। तो sine three x is equal to minus one लिखा है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं साइन के अंदर माइनस पाई बाई टू। इसी तरीके से cos two x is equal to लिखा हुआ है माइनस वन, जो होती है कॉस पाई की वैल्यू, है ना। Cos two x is equal to minus one का आंसर भी हम लोगों को पता है, cos three x is equal to minus one का भी आंसर पता है। इन केस अगर हम भूल गए तो हम जनरल फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं जो हम लोगों ने पढ़ा था, sine theta is equal to sine alpha, cos theta is equal to cos alpha के लिए। तो यहाँ से हम लोग आंसर क्या लिख, लिख, लिख देंगे, three x is equal to n pi plus minus one की पावर एन, और यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे तुम्हारा minus pi by two. Okay, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से निकल के कितनी आएगी, n pi by three plus minus one की पावर एन, और इस माइनस को हम लोगों को प्लस बना देना चाहिए क्योंकि वहाँ पे माइनस पाई बाई टू है, तो ये कितना हो जाएगा माइनस माइनस वन की power n pi by six. और दूसरा आंसर किसमें चल रहा है, एंड में, cos two x is equal to cos pi, मतलब two x is equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू एन पाई प्लस और माइनस पाई, तो एक्स इज इक्वल टू हो जाना चाहिए n pi plus minus pi by two. तो हमारा जो फाइनल आंसर हो जाएगा एक्स इज इक्वल टू जो वैल्यू है, जो सॉल्यूशन है जो इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं सॉल्यूशन सेट जो है, वो सॉल्यूशन सेट क्या है, दो सॉल्यूशन का इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन है, जहाँ पे वो इंटरसेक्शन क्या है, n pi by three minus minus one की power n pi by six intersection n pi plus minus pi by two where n belongs to Z, हमेशा की तरह। तो इंटरसेक्शन हम लोगों ने क्यों लिया है, क्योंकि देखो पहला वाला भी माइनस वन होना चाहिए और कॉस भी माइनस वन होना चाहिए। माइनस वन माइनस वन होंगे तभी जाके दोनों मिलके क्या होंगे, माइनस टू। मान लो मैंने एक को वन मान लिया, अब एडिशन मुझे लाना तो माइनस टू है, वो तो फिक्स है, कांस्टेंट है, तो यहाँ पे मुझे कितना होना चाहिए था, माइनस थ्री, जो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए ये तभी पॉसिबल होगा जब दोनों के दोनों मिलकर के, मतलब इंडिविजुअल कितने होंगे, minus one minus one, okay. अब देखो इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स वाई जो है जीरो से पाई के बीच में लाई कर रहे हैं, ओके, और then total number of possible ordered pair x comma y which satisfying the equation sine x cos y is equal to one. तो देखो यहाँ पे हमारे पास है sine x into cos y is equal to one. Suppose करो साइन एक्स तुमने वन बाई टू ले लिया है ना, दो नंबर का मल्टीप्लीकेशन वन है, मतलब ये एक दूसरे के इनवर्स हो सकते हैं। अगर मान लो मैं sine x is equal to one by two ले लेता हूँ तो कॉस को कितना होना पड़ेगा, टू, जो हो नहीं सकता। अगर मैंने साइन एक्स को मान लिया वन बाई थ्री तो कॉस कितना होना चाहिए, थ्री। मतलब साइन और कॉस में से मैं किसी भी एक को फ्रैक्शन नहीं ले सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं किसी एक को फ्रैक्शन लूंगा तो एक किसी दूसरे को वन से बड़ा होना पड़ेगा मल्टीप्लिकेशन वन बनाने के लिए, जैसा पॉसिबल यहाँ पे नहीं है क्योंकि राइट हैंड साइड के अंदर हमें वन ही बनाना है। तो ऐसा कैसे कैसे बन सकता है, तो ऐसा सिर्फ बन सकता है sine x is equal to one हो एंड कॉस एक्स भी उसी टाइम पे कितना हो, वन, और यहाँ पे क्या होना चाहिए, एंड, मतलब दोनों साथ में होने चाहिए, या फिर दोनों माइनस वन हो जाए। Sine x is equal to भी कितना हो जाए, माइनस वन, एंड उसी टाइम पे कॉस वाई भी कितना हो जाए, माइनस वन, तभी तो जाके मल्टीप्लिकेशन दोनों का क्या हो जाएगा, वन, और दोनों के बीच में कैसे कितना और, और क्यों, या तो दोनों प्लस वन हो तो मल्टीप्लिकेशन वन हो जाएगा, या फिर, या फिर मतलब और दोनों, दोनों के दोनों क्या हो, माइनस वन हो तो तब भी दोनों का मल्टीप्लिकेशन मिलके कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसके अलावा कोई और पॉसिबल नहीं है, दोनों में से किसी एक को जीरो बना नहीं सकते, नहीं तो मल्टीप्लिकेशन कितना हो जाएगा, जीरो। अब देखो sine x is equal to zero है तो एक्स इज इक्वल टू क्या क्या हो सकता है in given interval zero to two pi. तो यहाँ पे से मुझे एक वैल्यू ध्यान आ रही है, वो कितनी होगी, पाई बाई टू, जो हम ग्राफ से भी देख सकते हैं अगर हमें pi by two sine x का ग्राफ याद है। अगर नहीं, साइन एक्स का ग्राफ तो याद होना ही चाहिए ताकि वैल्यू निकल के आ जाए। इसी तरीके से cos x is equal to one कहाँ कहाँ पे होता है, जीरो से टू पाई के बीच में, जीरो और टू पाई पे ही तो होता है, तो एक्स इज इक्वल टू हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं zero and two pi, okay. अगर sine x is equal to minus one है तो जीरो से टू पाई के बीच में एक जगह वो होता है, और वो कितनी वैल्यू होती है, x is equal to three pi by two. अगर cos x is equal to minus one है तो cos x is equal to minus one zero से टू पाई इंटरवल के अंदर एक जगह होता है, और वो जगह कौन सी होती है, पाई, ठीक है। इसको ग्राफ से भी तुम लोग वेरीफाई कर सकते हो। देखो मैं इसको ग्राफ से बनाने की कोशिश करता हूँ।
यहाँ पे हम बनाएंगे कॉस का ग्राफ, यहाँ पे बनाएंगे हम साइन का ग्राफ, ठीक है। तो साइन का ग्राफ तो पता ही है कहाँ से स्टार्ट होता है, ऐसे, ठीक है। तो ये जीरो से टू पाई के बीच में बना, मैंने बना दिया। तो ये वैल्यू कितनी होती है पाई, ये वैल्यू कितनी होती है टू पाई। तो x is equal to one हमें सिर्फ एक ही जगह मिलेगा। और cos x is equal to one के लिए कॉस का ग्राफ देख लिया जाए तो ये कॉस का ग्राफ है, ठीक है, इस तरीके से कुछ होगा। तो कॉस का ग्राफ जीरो, यहाँ पे कहीं जीरो होगा, यहाँ पे पाई बाई टू, फिर थ्री पाई बाई टू, तो पाई टू पाई के लिए हम लोगों को ऐसे आगे जाना पड़ेगा। तो ये माइनस वन सिर्फ एक ही जगह, और वो कहाँ है, cos x is cos y is equal to minus one सिर्फ एक ही जगह। तो देखो यहाँ पे हम लोगों ने कॉस एक्स लिख दिया, कॉस एक्स की जगह हम लोगों को यहाँ पे क्या लिख देना चाहिए था, कॉस वाई, ओके। तो इसी तरीके से cos y is equal to minus one सिर्फ एक ही जगह, और वो वैल्यू कितनी है पाई, और cos y is equal to one, one जो है वो जीरो पे और टू पाई पे है, ठीक है। तो अगर मान लो मुझे ऑर्डर्ड पेयर बनाना है, ऑर्डर्ड पेयर और ऑर्डर्ड पेयर जिसके अंदर मुझे एक्स कोमा वाई लिखना है, तो देखो मैं क्या क्या लिख सकता हूँ। इधर से मैं लिख सकता हूँ पाई बाई टू जीरो और pi by two two pi. तो हमारा आंसर कितना हो जाएंगे, pi by two comma zero, x की वैल्यू पाई बाई टू और वाई की वैल्यू उसी टाइम पे कितनी जीरो। इसी तरीके से हम लोग लिख सकते हैं pi by two comma two pi, या फिर हम लोग ये भी आंसर इंक्लूड कर सकते हैं three pi by two x की वैल्यू और वाई की वैल्यू उसी टाइम पे कितनी हो पाई। तो हमारे पास टोटल कितने ऑर्डर्ड पेयर आ रहे हैं, तीन ऑर्डर्ड पेयर आ रहे हैं, है ना। इस सेट के अंदर हमारे पास तीन एलिमेंट है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option number B, three answer. तो ऐसा क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप में पूछे जा सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं, solve for x and y. अब देखो इस इक्वेशन को ध्यान से देखना, ये अलग टाइप का क्वेश्चन है। लेफ्ट हैंड साइड के अंदर तो Trigonometry इक्वेशन दी हुई है और राइट हैंड साइड के अंदर हमें वाई के अंदर पॉलिनोमियल दिया हुआ है, है ना। हम इसको डायरेक्टली यूं ही सॉल्व नहीं कर सकते। हम सबसे पहले बाउंड्रीज निकालेंगे, हम सबसे पहले रेंज निकालेंगे, हम पॉसिबल वैल्यूज़ निकालेंगे। तो देखो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर हमारे पास है twelve sine x plus five cos x, है ना। यहाँ पे बी की वैल्यू फाइव है और ए की वैल्यू कितनी है ट्वेल्व। तो under root a square plus b square अगर मैं कैलकुलेट करूँगा तो वो आएगा थर्टीन, है ना। तो हम लोग इसकी जो है रेंज लिख सकते हैं। इस फंक्शन की जो है वो रेंज कितनी होगी, माइनस थर्टीन से प्लस थर्टीन क्लोज इंटरवल में, दोनों के दोनों स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। इसका मतलब हम ये बात जानते हैं कि twelve sine x plus five cos x max to max कितना हो सकता है, ये मैक्स टू मैक्स हो सकता है थर्टीन। इसी तरीके से twelve sine x plus five cos x की अगर हम मिनिमम वैल्यू कैलकुलेट करना चाहें तो ये मिनिमम होता है माइनस थर्टीन। अब राइट हैंड साइड वाला जो पोर्शन है वो क्वाड्रेटिक फंक्शन है वाई में, तो ये है two y square minus four y plus fifteen. इसकी मुझे रेंज निकालनी है, तो इसकी रेंज निकालने के दो तरीके हैं जो हम लोगों ने फंक्शन चैप्टर के अंदर डिस्कस किया था। या तो इसमें फॉर्मूला लगा दो minus d upon फोर ए से लेकर इनफाइनाइट तक, या फिर परफेक्ट स्क्वायर बना लो। तो परफेक्ट स्क्वायर वाला बना लेते हैं हम लोग। तो टू कॉमन ले लिया, तो ये कितना हुआ, टू कॉमन लेने के बाद टू वाई, टू का हाफ वन, वन को ऐड कर दो और माइनस कर दो, प्लस फिफ्टीन। अब देखो ये किसका स्क्वायर बन रहा है, वाई माइनस वन का होल स्क्वायर। बाहर से टू जब मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे आ जाएगा, है ना, और माइनस टू से मल्टीप्लाई होगा ये माइनस टू प्लस फिफ्टीन देगा, तो ये हो कितना जाएगा हमारा वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, बाहर टू मल्टीप्लाई प्लस थर्टीन। अब देखो तुम इसको खुद को देख के बता सकते हो कि ये मिनिमम कितना होगा और ये मैक्सिमम कितना होगा, या फिर अगर मैं तुम लोगों से इसकी रेंज पूछूं तब भी तुम लोग बता सकते हो। तो इसकी रेंज क्या होगी, थर्टीन से इनफाइनाइट। क्यों? क्योंकि देखो two into y minus one का होल स्क्वायर मिनिमम क्या हो सकता है, जीरो। तो जीरो प्लस थर्टीन, थर्टीन तो ऐड हो गया होगा, है ना, जीरो से ये बड़ी वैल्यू होगी, तो मिनिमम ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन जो है, ये इतना सा expression greater than equal to zero है, और ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, greater than equal to thirteen. तो देखो लेफ्ट वाला आ रहा है minus thirteen to plus thirteen और ये आ रहा है थर्टीन से इनफाइनाइट, मतलब थर्टीन एक ऐसा कॉमन पॉइंट है जहाँ पे ये दोनों क्या हो सकते हैं, इक्वल हो सकते हैं। तो देखो राइट हैंड साइड वाले से हम लोग सॉल्यूशन आराम से निकाल लेते हैं, क्योंकि हम लोगों को देखना है कि ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन थर्टीन कब हो रहा है। तो देखो यहाँ पे देख, देख पा रहे हैं हम लोग थर्टीन या y is equal to one पे हो रहा है, तो राइट हैंड साइड वाले से तो हम लोगों को वाई की वैल्यू इजीली मिल गई। अब लेफ्ट हैंड साइड वाले से भी हम लोगों को उसको थर्टीन बना लेना चाहिए ताकि दोनों एक साथ बराबर हों। बराबर क्यों कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि इक्वेशन के अंदर हम लोगों को बराबर करने के लिए बोला हुआ है। तो ये इक्वेशन कितनी हो गई, देखो लेफ्ट वाली twelve sine x plus five cos x, तो ये भी किसके बराबर होना चाहिए, थर्टीन के बराबर। तो यहाँ पे देखो ये इक्वेशन बिल्कुल वैसी बन गई, इससे पहले हम लोगों ने टाइप पढ़ा था a sine x plus b cos x is equal to c. तो यहाँ पे under root a square plus b square से हम डिवाइड कर देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा twelve upon thirteen sine x plus five upon thirteen cos x is equal to thirteen upon thirteen कितना हो जाएगा वन। अब हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला बना सकते हैं, देखो sine x into sine alpha plus cos x into cos alpha is equal to one, where हम लोगों ने साइन अल्फा किसको लिखा है, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन को, मतलब साइन अल्फा हम लोगों ने किसको माना है, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन को। तो ऐसा मानने पे ऑटोमेटिकली कॉस अल्फा हम लोग लिख सकते हैं बेस अपॉन हाइपोटेनियस से, वो हो जाएगा फाइव अपॉन थर्टीन। तो देखो ऊपर फॉर्मूला बन रहा है sine sine plus cos cos, cos का फॉर्मूला, तो ये क्या हो जाएगा cos x minus alpha is equal to one, है ना। तो ये वन है ही सही, तो हम लोग एक्स माइनस अल्फा को लिख सकते हैं टू एन पाई, क्यों, क्योंकि कॉस टू एन पाई की वैल्यू ही कितनी होती है, वन होती है। तो एक्स इज इक्वल टू यहाँ से हमारे पास कितना मिल जाएगा, two n pi plus alpha. अब देखो अल्फा तुम यहाँ से भी लिख सकते हो, alpha is equal to sine inverse twelve upon thirteen, या फिर अल्फा इज इक्वल टू लिखा जा सकता है कॉस इनवर्स फाइव अपॉन थर्टीन। तो हम कॉस में लिखते हैं मैक्सिमम केस में, तो हम आंसर लिख सकते हैं two n pi plus अल्फ़ा, और जो अल्फ़ा है वो कितना हो जाएगा cos inverse five upon thirteen, और वाई की वैल्यू कितनी आई वन। तो अगर हम सॉल्यूशन लिखना चाहें ऑर्डर्ड पेयर में तो x की n की वैल्यू अलग अलग रखते जाओ, अलग अलग आती रहेगी, पर y fix है, है ना। तो जो सॉल्यूशन सेट है उसके अंदर x जो है वो इनफाइनाइट है और y जो है वो फिक्स है, और y की जो वैल्यू फिक्स है वो कितनी है, वन के बराबर है। ओके, तो ये हमारा बाउंड्रीज वाले क्वेश्चन सॉल्व हुए। अब हम लोग पढ़ते हैं Trigonometry इनइक्वलिटीज़। Trigonometry इनइक्वलिटीज़ पढ़ने से पहले देखो हम लोग ग्राफ बना लेते हैं sine x and cos x का। हमेशा Trigonometry इनइक्वलिटीज़ को सॉल्व करने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, ग्राफ का यूज़ करते हैं। अगर हमारे पास ग्राफ है तो हम लोग इजीली Trigonometry इनइक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। देखो इसको हम लोग थोड़ा सा सही कर लेते हैं। ये यहाँ पे हम लोग बनाना चाह रहे हैं साइन का ग्राफ। इसी तरीके से हम लोग ग्राफ बनाएंगे एक साइन और कॉस के लिए। तो ये हो गया हमारा किसके लिए, साइन के लिए। इसी तरीके से हम लोग कॉस के लिए भी यहाँ पे एक्स और वाई एक्सिस बना लेते हैं, ये कॉस के ग्राफ के लिए। ओके, तो इसको थोड़ा सा राइट में शिफ्ट कर देते हैं। देखो कभी भी Trigonometry इनइक्वलिटी सॉल्व करने के लिए आए तो हम लोगों को ग्राफ का यूज़ कर लेना चाहिए, क्योंकि ग्राफ से Trigonometry इनइक्वलिटी सॉल्व करना आसान रहता है। तो देखो मैं यहाँ पे ग्राफ बना रहा हूँ y is equal to sine x का लेफ्ट में, और राइट में हम लोग बनाएंगे y is equal to cos x का ग्राफ। तो ग्राफ तो वैसे सब लोग जानते ही हैं, बट फिर भी यहाँ यूज़ होगा इसलिए मैं बना रहा हूँ। तो ये क्या हो जाएगा, इस तरीके से ग्राफ होता है साइन एक्स का, और लेफ्ट में भी ये कैसे जाता है इस तरीके से। और जो कॉस का ग्राफ है वो यहाँ से हम लोग बना सकते हैं, मतलब वो ऊपर की तरफ से स्टार्ट होता है और इस तरीके से जाता है यहाँ पे ऐसे। तो देखो यहाँ पे y is equal to sine x और y is equal to cos x। तो सबसे पहले हम लोग इक्वेशन सॉल्व करना चाहते हैं फर्स्ट। फर्स्ट के अंदर फर्स्ट साइन एक्स से रिलेटेड, अगर मान लो किसी ने लिखा हुआ है sine x greater than zero, इस इनइक्वलिटीज़ को सॉल्व करो। तो देखो साइन एक्स ग्रेटर देन जीरो मतलब y greater than zero, और y कहाँ इधर पॉजिटिव है तो यहाँ पे पॉजिटिव है, तो y यहाँ पॉजिटिव है तो x की वैल्यू यहाँ से यहाँ तक कितनी है, पाई है ना। तो इससे हम लोग ऐसा लिख सकते हैं कि x कहाँ से कहाँ तक होगा, जीरो से पाई के बीच में। अब देखो ऐसा ज़रूरी नहीं है बस यहीं पॉजिटिव है, आगे बनाओगे तब भी पॉजिटिव आएगा, है ना, यहाँ नेगेटिव है भी पॉजिटिव है। तो इन सब वैल्यू को इंक्लूड करने के लिए हम लोगों को साइन का क्या पता होना चाहिए, पीरियड जो होता है टू पाई। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, टू एन पाई ऐड कर सकते हैं सॉल्यूशन के अंदर। तो हम इसको लिख सकते हैं टू एन पाई से बड़ा एक्स की वैल्यू और pi plus two n pi तक रहेगी, ठीक है। इसी तरह से अगर मान लो ये question sine x greater than zero की जगह sine x less than zero होता, तो क्या ये वाला पोर्शन हम लोगों को नेगेटिव दिखाई दे रहा है जो पाई से टू पाई के बीच में है, तो हम लोग क्या लिखते sine x less than zero के लिए एक्स की वैल्यू पाई से टू पाई के लिए लिखते, फिर दोनों में क्या ऐड कर देते two n pi, two n pi plus pi से बड़ा एक्स की वैल्यू और two pi plus two n pi. तो ये हमारा आंसर रहता sine x less than zero के लिए। इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन, जैसे कि मान लो किसी ने बोला cos x greater than zero solve करो, तो क्या ये हम लोगों को पॉजिटिव पोर्शन दिख रहा है जो कहाँ से कहाँ तक है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में। तो माइनस पाई बाई टू से एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक के लिए होती है positive, cos x minus pi by two से पाई बाई टू, मतलब ये हो गया हमारा फोर्थ एंड फर्स्ट क्वाड्रेंट। अब जनरल बना लो इसको, तो जनरल बनाने के लिए क्या करो, माइनस पाई बाई टू में टू एन पाई ऐड कर दो, से लेकर ये कहाँ तक हो जाएगा, pi by two plus two n pi तक। अब देखो सिमिलरली अगर मान लो हम लोगों को किसी ने बोला कि भाई ये थर्ड बोल देते हैं, इसको फोर्थ बोल देते हैं हम लोगों को, कि भाई cos x less than zero है। अब cos x less than zero होने पर ये वाला पोर्शन हम लोगों को नेगेटिव दिखाई दे रहा है, जो पाई बाई टू से कहाँ तक है, थ्री पाई बाई टू तक है। पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू मतलब कौन सा क्वाड्रेंट हो गया, सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट। तो हम लोग एक्स की वैल्यू क्या लिखेंगे, पाई बाई टू से स्टार्ट करके कहाँ तक ले लेंगे इसको, थ्री पाई बाई टू तक। और इसको जनरल बनाने के लिए हम लोग क्या लिख देंगे, two pi by two plus two n pi से लेकर एक्स की वैल्यू क्या है, two n pi plus three pi by two तक। तो ये तरीका होता है, हम लोगों को हमेशा साइन और कॉस का ग्राफ बना लेना चाहिए जब हम लोग Trigonometry इनइक्वलिटी सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड हम लोग एक एग्जांपल सॉल्व कर लेते हैं। देखो मान लो हम लोगों को ऐसा किसी ने सॉल्व करने के लिए बोला कि कॉस एक्स की वैल्यू वन बाई टू से रूट थ्री बाई टू के बीच में, वन बाई टू से कॉस एक्स बड़ा है और कहाँ तक है, रूट थ्री बाई टू तक। हम लोगों को इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, मतलब एक्स की वैल्यू बतानी है, जनरल वैल्यू बतानी है। तो हम सबसे पहले क्या काम करेंगे, ग्राफ बनाएंगे। ग्राफ बना लेंगे तो सॉल्व करना बहुत मुश्किल नहीं रहेगा, बहुत आसान हो जाएगा। देखो ये हो गया हम लोगों का कॉस का ग्राफ, मतलब कॉस का ग्राफ के लिए हम लोग यहाँ पे ऐसे बना देते हैं। अब देखो ये कहाँ से स्टार्ट होता है, ऊपर से स्टार्ट होता है ना, तो ये हो गया हमारा कॉस का ग्राफ। क्लियर, ऐसे होता है। अब हम लोग देख लेते हैं कि कॉस एक्स जो है वो वन बाई टू पे वैल्यू कब मिलती है। ये थोड़ा सा ग्राफ हम लोग बड़ा बना लेते हैं इसको, थोड़ा क्या इससे समझने में आसानी रहेगी। सॉरी, ऐसे यूं बड़ा बना लेते हैं हम लोग इसका पार्ट। कॉस का ग्राफ है, क्लियर। अब देखो cos x is equal to one by two और cos x is equal to root three by two है ना। तो यहाँ पे हम लोग दो वैल्यू ले सकते हैं, एक वैल्यू ले लेते हैं हम लोग पाई बाई सिक्स और एक वैल्यू ले लेते हैं हम लोग पाई बाई थ्री, मतलब थर्टी डिग्री एंड सिक्सटी डिग्री, दो वैल्यू हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। इसी तरीके से नेगेटिव में भी ये होगा, माइनस पाई बाई सिक्स और माइनस पाई बाई थ्री। तो अगर पाई बाई सिक्स की मैं बात करूँ कॉस पाई बाई सिक्स की, तो ये हम लोगों को वैल्यू कितनी देगा, रूट थ्री बाई टू। और पाई बाई सिक्स थ्री की बात करें तो वैल्यू हम लोगों को कितनी देगा, वन बाई टू। तो अगर हम लोग देखें कि अगर कॉस की वैल्यू, अगर कॉस की वैल्यू वन बाई टू से रूट थ्री बाई टू के बीच में है, मतलब यहाँ पे तो हो गया हम लोगों का कितना वन बाई टू और ऊपर हो गया रूट थ्री बाई टू, तो इसका मतलब कॉस का कौन सा वाला पोर्शन काम में आ रहा है, ये इतना पोर्शन काम में आ रहा है जिसके अंदर रूट थ्री बाई टू वाला जो पोर्शन है वो तो किस में होना चाहिए, ओपन इंटरवल में, और वन बाई टू वाला जो है वो किसमें आना चाहिए, क्लोज इंटरवल के अंदर। तो जैसा लेफ्ट में है वैसा का वैसे राइट में भी आना चाहिए हम लोगों का, है ना। तो यहाँ पे ये हो जाएगा डार्क, इस तरीके से ये पूरा का पूरा पोर्शन आएगा और ये कहाँ तक आएगा, रूट थ्री बाई टू तक। और रूट थ्री बाई टू के अंदर हम लोगों को क्या लेना पड़ेगा, ओपन इंटरवल लेना पड़ेगा। तो अगर मान लो मैंने ये इंटरवल यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है, अब देखो यहाँ पे दो लाइन्स है, है ना, एक तो है कौन सी, ये रूट थ्री बाई टू वाली, और एक कौन सी लाइन है हम लोगों की वन बाई टू वाली। तो ये one by two plus root और रूट थ्री बाई टू सिर्फ इन्हीं पॉइंट पर कट करेगी या आगे भी इंटरसेक्ट करेगी, आगे भी करेगी ना, तो इसलिए हम लोग को आंसर क्या लिखना पड़ेगा, जनरल। पर देखो यहाँ पे जो है हम लोगों का जो पॉइंट आगे हम लोग बनाएंगे, यहाँ पे हम लोगों ने पाई बाई थ्री लिख दिया है, तो यहाँ पे एक्चुअली होता कितना है पाई, और इसी तरीके से यहाँ पे ये कितना होता है माइनस पाई। तो अगर इस इंटरवल की लेंथ अगर मैं पता लगाऊं तो ये कितनी होती है टू पाई। तो इस बीच में हम लोग आंसर लिख देते हैं और फिर उसको क्या ऐड कर देंगे उसमें टू एन पाई। तो x की जो वैल्यू है वो होनी चाहिए, अगर वन बाई टू से root three by two cos x है तो x की वैल्यू लाई करनी चाहिए, देखो कहाँ से कहाँ तक, माइनस पाई बाई थ्री से माइनस पाई बाई सिक्स, और माइनस पाई बाई सिक्स हम लोगों को किसमें लिखना चाहिए, ओपन इंटरवल में, और माइनस पाई बाई थ्री हम लोगों को किसमें लिख देना चाहिए, क्लोज इंटरवल के अंदर। यूनियन नेक्स्ट हम लोग लिख सकते हैं इसकी वैल्यू पाई बाई सिक्स से, और यहाँ पे ये कितना हो जाएगा पाई बाई थ्री। तो हम लोग लिख सकते हैं पाई बाई सिक्स से pi by three, pi by three close interval में, और पाई बाई सिक्स जो है वो किसमें हो जाएगा ओपन इंटरवल के अंदर, क्योंकि वहाँ पे हम लोगों को इक्वल नहीं लिखा हुआ है। कहाँ पे इक्वल नहीं है, देखो इधर रूट थ्री बाई टू से इक्वल नहीं है ना। अब इस वैल्यू को जनरल बना लो, तो जनरल बनाने के लिए आंसर हम लोग क्या लिख देंगे इसका, x is equal to two n pi सब जगह ऐड करके, two n pi minus pi by three से लेकर two n pi minus pi by six open interval union, ये कितना हो जाएगा pi by six plus two n pi से लेकर two n pi plus pi by three. ठीक है, तो एन की वैल्यू क्या है, इंटीजर है, एन की वैल्यू वन रखो, जीरो रखो, और इस तरीके से रखते जाओ तो x की वो सब वैल्यू मिल जाएगी जिसके लिए ये गिवन Trigonometry इनइक्वेशन क्या हो रही होगी, सेटिस्फाई। तो ये था हम लोगों का Trigonometry पूरा का पूरा। अब हम लोग नेक्स्ट LECTURE से सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे Trigonometry के जेई में आए हुए क्वेश्चन। Trigonometry के तो हम लोगों ने सॉल्व किए, Trigonometry इनइक्वलिटीज़ के हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और शीट्स।